दसकों से आसमान तले सीवाईं दे रहे बीर भूमी टेक्सी यूनियन की सबर का बांद तूरता नजरा रहा है और आगामी लोगसभा चुनावों में टेक्सी यूनियन ने परिवारों से ही चुनावों की वहिशकार करने का निरने लिया है क्योंकि बिधायक से लेकर सांसत अनुराग ठाकों ने भी स्थाई टेक्सी स्टेंड बनाने का आशवाशन दिया था जिसे आज दिन तक पूरा नहीं किया गया जिसकारण अब टेक्सी ऑपरेटरों ने दो टुक शब्दों में चुनावों की वहिशकार करने की चेताव नहीं दी है बता दें कि हम इर पर पसड़े के पास पिछले के सालों से टेक्सी ऑपरेटर आसमान तले टेक्सीयां खड़ी करके दिन राज सेवाएं दे रहे हैं हाला कि विधानसवा चुनावों से कुछ दिन पहले टेक्सी ऑपरेटरों को सांसत अनुराग ठाकों ने स्थाई टेक्सी स्टैंड जल बनाने का वाइदा किया था लेकिन एक साल बीच आने पर अब टैक्सी ऑपरेटर सांसस से भी खफा हैं जिसके चलते ही टैक्सी ऑपरेटरों ने इन्हें लोकसवा चुनाबों में बोट ना डालने का फैसला लिया है बीर भूमी टैक्सी यूनियन के वरिस्ट सदस्या सुदर्शन पतियाल ने कहा कि चाहे सरकार बीजेपी की हो या कॉंग्रिस की दोनों ही सरकारों ने टैक्सी यूनियन का शोषन ही किया है और कोड़े आजबाशन ही दिये हैं उन्होंने कहा कि विधानसवा चुनावों से पूरबी सांसत अनुराग ठाकूर ने टैक्सी यूनियन के कार करम में शिर्कत कर्जल स्थाई टेक्सी स्टेंड बनाने का वाइदा किया थे लेकिन आज दिन तक कुछ नहीं हुआ है लेकिन किसी भी सरकार ने हमारे विस्थापन के बारे में नहीं जोचा पिछला चुनाव था तो हमारे में पर संसरिय अक्षेतर से पारलिमेंट जोन से मानिय संसरिय अनुराब ठाकर जी को यहां पर मंतरत किया गया और हम सभी टेक्सी अपरेटरों ने उनको अपनी समच्छा से अबगत कराया कि कम से कम हमें संसद निधी से इस टेक्सी स्टेंड के लिए बजट महिया कराए जाए, हमारे पास जमीन नहीं है, हमें जमीन दी जाए, ताकि हम अपना उसमें रुजगार अपनाएं और हम जनता को सिवाएं देने के लिए एक टेक्सी स्टेंड की अपना की जाए, लेकिन उन्होंने भी हमारे बारे में नहीं सोचा, चाहे मौजूदा सरकार हो, चाहे पिछली सरकार हो, उन्होंने हर बार हम सब को छला है, हमारे से बोट एंक मागने की हर बार अपील करते हैं, अलक्षन टाइम है, अब लोग साब चुनाप सामने हैं, तो ये लोग फिर आ हर संगठेन में बोट मांगने के लिए, तो ये बड़े दुख की बात है, बोट हम टैक्सी ओपरेटर उसी सरकार को उसी राजनेतिक पार्टी का समत्थन करेंगे, जो हमारे बारे में सोचेंगे, और हमें पर भीर भूमी टैक्सी उन्होंन के विस्थापन के बारे में हमे वहीं टैक्सी ओपरेटरों ने दो टुक शब्दों में कहा कि टैक्सी ओपरेटरों की हर बार मांग को अंसुना किया गया है, और इस बार लोकसभा चुनावों में अपने परिवारों से टैक्सी ओपरेटर चुनावों का वहिश्कार करेंगे, उन्होंने कहा कि जब चुन नजदीक आते हैं तो नेताओं को टैक्सी ऑपरेटरों की याद आती है लेकिन बाद में भूल जाते हैं इसलिए इस बार टैक्सी ऑपरेटर भी नेताओं को सबक से खाएंगे लिए जैसे कि पिटाल जी ने का जब सरकार आती है तो हमारे को प्रणोबल देते हैं कि ऐसा कर देगे हम ऐसा कर देगे आपके लिए जब सरकार बढ़ी जाते हैं तो हमारी कोई पूछने के लिए रहाता है और हर जगा टैक्सी चालकों को बनाया जाता है सोसलाइच के काम हो तो हमारे टैक्सी बाई बढ़ चल करकर बाग लेते हैं ऑस्पिटल के जैसे वो गरीब सबका होता हैं उसको पड़ी फ्री सेवाय मौईय करवाते हैं लेकिन आज तक किसी भी सरकार ने हमेर पर में या नगरपाली का लें किसी ने हमारी ववस्ता हम अपने बल्बूत बे करते हैं चाहे वो सभाई हो या अपने चलकों की रहने की ववस्ता हो पानी की ववस्ता हो तो सब अपनी यूनिय के तरफ से किये जाता है हमें किसी पिसासनी की तरफ से या सरक परिवारों के साथ इसको हम बिल्कुल बैस्कार करेंगे, जब तक हमारी किछ मांगे पूरी में किजाती है, हम अलक्षिन में कोई बाग नहीं लेंगे ना हमारा परिवार, ना हमारे चाले को कोई में.